दोस्तों, आप ipl 2018 का फाइनल कौन सी टीम को जिताना चाहते हो? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। सनराइजर्स हैदराबाद के बल्लेबाज मनीष पांडे ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के खिलाफ अड़तीस गेंदों पर बासठ रनों की पारी खेली, लेकिन वे अपनी टीम को जीत नहीं दिला पाए। मैच के बाद पांडे प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए और पत्रकारों के सवालों के जवाब दिए। मनीष पांडे अंतिम ओवर में क्रीज पर थे और सनराइजर्स हैदराबाद को जीत के लिए 20 रन चाहिए थे। उनके दिमाग में अंतिम ओवर में क्या चल रहा था, इस पर उन्होंने कहा कि अंतिम ओवर में 20 रन बनाना मुश्किल होता है और पहली गेंद पर केन विलियमसन आउट हो गए। उन्होंने कहा कि वे मोहम्मद सिराज की यॉर्कर को कनेक्ट नहीं कर पाए। पांडे ने कहा, अंतिम ओवर में अधिक से अधिक रन बनाने की कोशिश थी। पांडे ने अंतिम ओवर करने वाले रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के गेंदबाज सिराज की काफी तारीफ की। पांडे ने कहा कि हम उन्हें 190 या एक सौ पचानवे तक रोकने का सोच रहे थे, लेकिन अंतिम ओवरों में कॉलिन डी ग्रैंडहोम और सरफराज खान ने अच्छी बल्लेबाजी की और स्कोर को 218 पहुंचा दिया। यह स्कोर चेस करने के लिए अधिक होता है। उन्होंने कहा कि अंतिम पांच ओवरों में उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की और हमने कुछ अधिक रन लुटा दिए। ये फर्क रहा।